आजमगढ़ के निवासियों ने मुख्यमंत्री को क्या दिया, आप बताइए।
अच्छा।
आजमगढ़ के वासियों 10 विधानसभा में से पिछली बार एक विधानसभा थी, अरुणकांत यादव थे, तो उनके वजह से कुछ न कुछ योजनाएं आती थी, चाहे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे हो, सुहेल देव विश्वविद्यालय हो, जो भी योजनाएं थी मुख्यमंत्री केंद्र सरकार की योजनाएं थी वो आती थी। अब कौन लेके आएगा ये योजनाएं?
दूसरे के ऊपर आरोप लगाने से पहले कहते पहले अपने अंदर झाँक ले, उनके अंदर क्या कमी है। उनका पैर टूटा था कि नाटक की थी वो? चुनाव जब तक चुनाव था तो पैर टूटा था, जिस दिन चुनाव का परिणाम आ गया कूट के खड़ी हो गई मादर चौध, ऐसे कह दीजिएगा, कह रहे थे हम भी।
ये आजमगढ़ वालों का दुर्भाग्य है कि यहाँ से भाजपा, जो राज्य में भी है भाजपा, केंद्र में भी है भाजपा, लेकिन इस बार आजमगढ़ वाले किसी भी प्रकार से सत्ता में नहीं है, न राज्य में सत्ता में है न केंद्र में सत्ता है।
जी आप
केंद्र में मोदी जी और उत्तर प्रदेश में योगी जी, जो गलत करे वो भोगी जी।
ईवीएम में अगर गड़बड़ी होती तो BJP का कैंडिडेट एक एक जगह 200 200 250 वोट से हारा है, तो वहाँ से नहीं जीत जाता। ईवीएम का जो ममता बनर्जी चिल्ला रही है वो कैसे जीत गई? तब भी तो BJP थी। केंद्र चुनाव करवाता वो थोड़ा करवाती है, वहाँ भी जीतना चाहिए था BJP को।
इस वक्त मौजूद हैं हम आजमगढ़ के फूलपुर बाज़ार में। हम बात करें क्योंकि उत्तर प्रदेश में चुनाव चल रहा था और नतीजा भी आ चुका है, सरकार बनने जा रही योगी की। ये पहली बार हो रहा है 1950 से शायद कि कोई दोबारा मुख्यमंत्री बनेगा। सरकार तो बनी उसी पार्टी की, लेकिन मुख्यमंत्री दोबारा कोई नहीं बना। ये शायद होने जा रहा है, अब योगी जी बनेंगे मुख्यमंत्री जी। तो हम बात करें आजमगढ़ की, समय जहाँ पे हम मौजूद हैं आजमगढ़ में, आजमगढ़ वालों की कोशिश थी कि समाजवादी पार्टी की सरकार आए, क्योंकि यहाँ पे 10 विधानसभा सीटें थी, 10 की 10 पे सपा ने यहाँ पे जीत दर्ज किया। वहीं अगर हम बात करें तो केशव प्रसाद मौर्य जो उप मुख्यमंत्री रहे भाजपा के, वो उनकी साख दांव पर थी और उनकी साख जो है वो मिट गई, वो चुनाव हार गए। और एक और मौर्य जी थे, स्वामी प्रसाद मौर्य, जो समाजवादी पार्टी ज्वाइन किए थे भाजपा को छोड़कर, वो भी इस चुनाव में हार गए। और हम बात करें यहीं पे जौनपुर बगल है, जौनपुर जनपद, वहाँ से सायगंज विधानसभा से ललई यादव 4 बार जो विधायक रहे वो भी चुनाव हार गए, वहाँ से रमेश सिंह चुनाव जीते हैं। और चलिए कहीं ना कहीं एक तरह से आरोप लग रहा है, विपक्ष आरोप लगा रहा है कि भाई evm hack किया गया। तो जो पूरा नतीजा रहा 273 सीटों पर BJP और 125 पर समाजवादी पार्टी। और जिस तरह से मायावती जी का दावा था कि अब की बार हम सरकार बनाएंगे अपनी, उनको मात्र 1 सीटें मिली और कांग्रेस को 2। जिस तरह से प्रियंका गांधी ने भी पूरा जोर लगाया था उत्तर प्रदेश में जीतने के लिए, काफ़ी बड़े बड़े मुद्दे लेकर, दावे लेकर उतरी थी चुनाव में कि भाई सरकार हम बनाएंगे अब की बार कांग्रेस का। जी चाचा जी, सरकार आप किसकी चाहते थे बन जाए?
हाँ बोलिए। बनना जोगी चाहते थे।
आप चाहते थे जोगी का बन जाए, लेकिन विपक्ष तो आरोप लग रहा है, पहले से चाहते थे, तो आपके मन का हुआ, आप खुश हैं इससे, लेकिन विपक्ष आरोप लग रहा है कि ईवीएम में गड़बड़ी की गई।
हाँ नहीं, पहले पहले से हम लोग चाहते थे। हाँ पहले से हम लोग चाहते। हाँ मन कर हाँ इससे बहुत खुश हैं। वो गलत है ये सब, केवल कहनावा है कि गलत है ये वो।
कुल और कोई जगह नहीं। आजमगढ़ में क्यों नहीं चोरी हुई है? आजमगढ़ में क्यों नहीं चोरी हुई?
क्या करो भैया?
नहीं, बनारस में चोरी हुई है।
आजमगढ़ में क्यों नहीं चोरी हुई?
हाँ
चोरी वहाँ पे एमपी साहब बैठे थे इसीलिए
अरे यार झूठा आरोप लगाया जा रहा है।
अच्छा देखिए, ये कह रहे एमपी साहब बैठे थे इसलिए यहाँ पे नहीं हुआ,
चोरी नहीं हुई है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। कुछ भी हो गलत आरोप है यहाँ, गलत, हाँ गलत आरोप।
गलत आरोप है। हाँ, BJP ने निष्पक्ष चुनाव जीता।
हाँ हाँ, जीता निष्पक्ष।
क्यों भाई साहब?
नहीं नहीं, चोरी हुई है।
चोरी हुई है? कहाँ पे चोरी हुई? ये चर्चा करें कि आजमगढ़ में क्यों नहीं चोरी हुआ, बनारस में चोरी हुआ।
नहीं, बनारस में चोरी हुई है। हाँ हुई है,
बनारस में चोरी हुई तो आजमगढ़ में क्यों नहीं चोरी हुई?
अच्छा अच्छा।
बलिया में क्यों नहीं चोरी हुई? मऊ में क्यों नहीं चोरी हुई?
बनारस में हुई है,
गाजीपुर में क्यों नहीं चोरी हुई?
हाँ भाई, गाजीपुर में भी सीटें जीती है सपा ने।
हर जगह,
लखनऊ में क्यों नहीं चोरी हुई?
हाँ
हर जगह चोरी हुई है।
इटावा में क्यों नहीं? मेहनगर
क्या चाचा, आप बताइए, क्या लगता है आपको चोरी हुआ, ईवीएम में गड़बड़ी हुई है?
अरे भैया मैं यहाँ की बात बता रहा हूँ, यहाँ की बीएलओ जो है इतना नाम काट दी थी, इतना नाम काट दिया है, कोई नंबर ही नहीं आया जो है, नाम ही नहीं आया है।
अच्छा चाचा, आप किसकी सरकार चाहते थे बने?
अरे भैया जो सरकार आई है बहुत अच्छा और उत्तम है।
अच्छी है सरकार।
आप चाहते थे योगी जी की सरकार बने?
योगी जी, केंद्र में मोदी जी और उत्तर प्रदेश में योगी जी, जो गलत करे वो भोगी जी।
क्या भैया बोलो बोलो भाई साहब, किसकी चाहते थे सरकार बने?
सरकार भी है जिसकी हम चाहते थे उसकी सरकार तो बन गई है।
अच्छा अच्छा, आप
ऐसी सरकार ने अभी तक कभी आई है और न शायद कभी भविष्य में आएगी।
लेकिन आजमगढ़ वालों ने एक भी सीट नहीं दिया BJP को।
आजमगढ़ वाले ये जो ये सपा का गढ़ माना जाता है।
यहाँ की बीएलओ जो है नाम काट दिए, जो नाम आया नहीं, यहाँ कितने लोगों का नाम नहीं दिया। हाँ, बहुत नाम कटा है, मेरे बच्चों का भी ना 3 नाम कटा हुआ है। मैं दूसरी क्या बात बोलूँ, यहाँ की बीएलओ जो हैं सबसे गलत काम किए, किसी का जहाँ गई नहीं है नाम, कितने से निकला, कम कम हजारों लोगों का नाम कटा हुआ है।
जी जी, चलिए, चुनाव कोई भी हो, आरोप और प्रत्यारोप ये तो तय चीज़ें हैं, क्योंकि विपक्ष आरोप लगाता है, कभी जब वो हार जाता है तो उसकी भी कुछ वो अगले पार्टी की कमियां बताता है कि उसने इस तरह से। जी भाई सब बताइए, क्या लग रहा है ये लोग जो कह रहे हैं ईवीएम में गड़बड़ी हुई है, आप बताओ।
नहीं, गड़बड़ी उड़बड़ी कुछ नहीं हुई है, जो भी है सब सही है।
सब सही है। सरकार आप चाहते थे किसकी बन जाए?
सरकार जो भाजपा सरकार है, भाजपा जो कर रही है, और भाजपा सरकार ने अभी तक कहीं लूटपाट कोई घटना नहीं हो रही है।
जी अच्छा।
सपा सरकार में घटना हर स्तर का हो रहा था।
इसीलिए नहीं सफाई का।
नहीं, भाजपा सरकार बढ़िया काम कर रही, भाजपा सरकार रहनी चाहिए। सरकार कोई भी हो अच्छा काम करना चाहिए।
आप बताइए भाई साहब, कौन बढ़िया सरकार?
बहुत बढ़िया सरकार भी है भाजपा।
भाजपा सरकार बढ़िया।
हाँ।
तो बढ़िया सरकार थी वो आ गई है, बढ़िया है, हैं?
हाँ, ठीक है, ठीक।
अच्छा, क्या हो, वोट वोट दिए थे?
हाँ, मोदी को।
किसको वोट दिए थे? मोदी को। तो मोदी को सरकार तो आई है गई योगी की, खुश हो आप?
आ गई। हाँ हाँ।
बराबर।
आपके यहाँ से विधायक बने रमाकांत यादव, चाहते थे आप रमाकांत यादव विधायक बने?
हाँ, अरे भाई क्यों नहीं, हमारे क्षेत्रीय नेता हैं, क्यों नहीं चाहेंगे हमारे।
क्षेत्रीय नेता तो सब थे, कौन बाहरी था वहाँ पे?
अरे जैसे मौके पर हमारे वर्तमान में विधायक जी पुराने हम लोग के संबंधी रहे हैं, साथी रहे हैं, समाज में हम लोग का सम्मान करते हैं, इज्जत करते हैं।
अच्छा
लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि सांसद जी ठीक आदमी, अच्छे आदमी हैं, बढ़िया आदमी है।
अच्छा अच्छा, आप सरकार किसकी चाहते थे बन जाए?
हाँ, जो भी है बढ़िया। सरकार हम लोग चाहते थे योगी और मोदी की।
अच्छा, विधायक आपको सपा का चाहिए?
नहीं, वो सपा वाली बात नहीं है, वो जैसे हम लोग के करीबी हैं, लेकिन हम लोग की चॉइस जो है, हम लोग का जो है दिल ही देता, हम लोग भाजपाई हैं भी, लेकिन वो हमारे पड़ोसी हैं, विधायक हैं, संसद रहे हैं, तो जब हम लोग का कोई बिगाड़े नहीं है, कुछ कहे नहीं, तो हम लोग क्या कहेंगे उनको।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, लेकिन बात तो वही हुई कि आप विधायक चाहते हैं सपा की और सरकार चाहते हैं भाजपा की।
लेकिन हम लोग के लिए अरे हम अरे भाई हम ये नहीं कह रहे हैं, जैसे अगर हमारे भाजपा की भी सरकार होती तब भी हमारे लिए अच्छा था, भाजपा की सरकार बनती यहाँ से और अच्छी बात थी, लेकिन वो हमारे ज़मीनी नेता हैं, पुराने नेता हैं, इसलिए हम लोग उनका सम्मान करते हैं, मान करते हैं, इसलिए अगर वो जीते हैं तो हमको बहुत खुशी है। लेकिन सरकार हम लोग यही चाहते थे योगी और मोदी की ही बने।
अच्छा, योगी मोदी की, लेकिन चलिए ठीक है, आप चाहते थे योगी मोदी की सरकार बने, बनी सरकार, अब तो सरकार बनी ही रही है, लेकिन जो आरोप लगा रहा विपक्ष की ईवीएम में गड़बड़ी हुई, आपका रमाकांत यादव जी भी आरोप लगा रहे हैं।
अरे वो तो ऐसा है कि जब डकैत चोर जो है डकैती चोरी नहीं कर पाएंगे, कोई व्यवस्था नहीं कर पाएंगे, तो उनको यही सब कहना है। जब हम हाथ जब चीज़ जो चीज़ से हम गिर गए नीचे, तो हमको कोई ना कोई बहाना चाहिए, बोलने के लिए बहाना चाहिए। अब 5 साल हम किस चीज़ का बात करेंगे? 5 साल हमको यही चीज़ का चाहिए बात करने के लिए ना, कि भाई हमारी ये MVM चोरी हो रही थी, वो हो रहा था, ये हो रहा था। लेकिन सरकार सबसे बढ़िया अगर चलाए हैं, योगी जी चलाए हैं, मोदी जी चलाए हैं, सबका साथ सबका विकास।
किसकी सरकार आप चाहते थे बन जाए इसके पहले, अब तो बनिए गई है, आप किसकी चाहते?
चलिए अब तो बन ही गई है, लेकिन लोग चाहते थे कि भाई रोज़गार बेरोज़गारी के लिए और महंगाई के लिए, इसी सब चीज़ के लिए लोग सपा को ही ज़्यादा मतलब लाइक करते थे। अब क्या किया जाए, अब तो भाई सरकार बन ही गई। लेकिन ये है कि हमारे ज़िले में, आजमगढ़ ज़िले में 10 के 10 सीट जो है सपा के ही पाले में आई है। अगर इसी तरह हर ज़िले में देखा गया होता तो हो सकता है सपा आ जाती। जी
तो ईवीएम की जो बात हो रही कि ईवीएम में गड़बड़ी की गई, आपको क्या लगता है?
जी, ईवीएम में कुछ ना कुछ गड़बड़ी तो की ही गई है, क्योंकि देखिए बनारस वाला आपने देखा ही होगा किस तरीके से उकरे हैं जो है।
लेकिन आजमगढ़ में 10 की 10 सीट ले गई सपा, यहाँ पे गड़बड़ी क्यों नहीं हो पाई?
जी, यहाँ सांसद जी जो है हमारे माननीय रमाकांत यादव जी ने जो है, इन्होंने पूरी सतर्कता उस पर कर दी है, पूरी ईवीएम की पूरी भरपूर तरह से रखवाली की है, इस वजह से यहाँ जो धांधली नहीं हो पाई।
जी, आपके कहने के मुताबिक वहाँ पे लापरवाही हुई जहाँ पे वो BJP ने जीता।
जी जी, लापरवाही बिल्कुल हुई। जी जी, लापरवाही तो हुई ही, क्योंकि देखिए वहाँ डीएम जो है, कमिश्नर जो है सस्पेंड किए गए, निकाले गए। भाई गलती तो थी तभी तो उन्होंने सस्पेंड किया गया उनको।
नहीं, डीएम वहाँ के निकाले नहीं गए हैं, डीएम निकाले नहीं गए वहाँ से, बस खाली डीएम ने समझाया है कि भैया वो मशीन जो है जा रही थी रखने के लिए, जो फालतू मशीन थी वो रखने के लिए जा रही थी, अब उसको रखने के बजाय उसको बीच में पकड़ के हल्ला मचा दिए, अरे ये वो है वो है, तमाम हलवा मचा दिए। तो उसमें भाई उसमें डीएम क्या कर सकता है, एसपी क्या कर सकता है? उसके छोटे जो अधिकारी थे डीएम ने उनको सस्पेंड किया, उन्होंने अपना भाई गलती माफ़ी मांगा, भाई चलिए हमसे गलती हो गई है।
नाम बताइए भैया अपना।
अभिनंदन तिवारी।
अभिनंदन तिवारी जी, सरकार तो अब उत्तर प्रदेश में योगी जी की बन गई, लेकिन कहीं ना कहीं विपक्ष का आरोप है कि ईवीएम में गड़बड़ी की गई।
जी जी जी। ये प्रोपेगेंडा है, ऐसी कोई कोई बात नहीं है, ये सब प्रोपेगेंडा है, ऐसा होता रहता है, हर चुनाव में कर रहे हैं, 5 साल वही गाए, अब फिर गाएंगे 5 साल। हाँ, ऐसे कोई बात है नहीं,
लेकिन कहीं जब उस समय चल रहा था तो मुद्दा था कि महंगाई है, बेरोजगारी है, साड़ गाय है, लेकिन इस सब मुद्दों पर आ नहीं पाई समाजवादी पार्टी।
कोई कुछ नहीं, नहीं नहीं नहीं, ये सब प्रोपेगेंडा, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, सब खुश हैं सरकार से, सब खुश हैं। आपने देखा 274 सीट आई भाजपा की, 73 सीटें जी, और पूर्ण बहुमत से सरकार बनी, सब लोग खुशी हैं एकदम, सब मस्त हैं।
जी 273। जी जी।
जी जी सर।
जी भाई साहब, आप बताओ, आप चाहते किसकी थी सरकार बन जाए?
इनसे बोलिए। बस BJP सरकार।
आप BJP की चाहते थे तो BJP की बन गई।
जी जी, कोई दिक्कत, ये सब गलत है, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन जो आरोप लग रहा है ईवीएम पे ही।
अगर ईवीएम पे गलत आरोप लगता तो ये बताइए, यहाँ से कोई दिक्कत होता? यहाँ पे भी BJP की सरकार।
हाँ चलिए, आप यहीं से हैं, यहीं से हैं, लेकिन इस आजमगढ़ ने एक भी सीट नहीं दिया BJP को या अदर किसी को, सपा को सब दे दिया, 10 की 10 सपा को दे दिया।
जी जी। तब कैसे ईवीएम में है वो?
लेकिन कैसे आप चाहते थे कि BJP बन जाए? BJP.
तो भले यहाँ से हुआ था ना, बाकी यहाँ का हम लोग यहाँ पे रहते हैं तो हम लोग यहीं के जानेंगे, बाकी और जगह तो BJP ही जानती है ना, और सब जनता जानती है ना। जी।
आप बताओ भाई साहब, आप किसकी चाहते थे किसकी सरकार बन जाए?
BJP के।
आप चाहते थे BJP की बन जाए, BJP की बनी, लेकिन यहाँ पे विधायक नहीं बनाया आपने BJP का।
और क्या, बन गई, कोई दिक्कत नहीं, सब
अच्छा, कोई दिक्कत नहीं। मुख्यमंत्री चाहते थे आप बने BJP का।
जिसको बन गए। और क्या, बाबा की चाहते थे बाबा जी बन गए।
बाबा जी बन गए, आप चाहते थे बाबा जी बने, बाबा जी के बने।
और।
आप बताओ भाई साहब।
जय श्री राम।
जय श्री राम। चलिए जय श्री राम।
बस हो गया।
सरकार किसकी चाहते थे आप?
इन्हीं की, और किसका चाहेंगे, उनसे बढ़िया कौन है?
योगी जी की। लेकिन आप लोगों ने विधायक एक भी नहीं दिया इस आजमगढ़ से, आजमगढ़ में विधायक एक भी नहीं दिया।
हम लोग नहीं दिए, हम अपना दिए, अब हमारे एक से तो है नहीं।
नहीं दिया तो वोटवा कैसे कहाँ से पाया BJP और कहाँ से पाया?
जी चाचा।
अब सभी लोग ना दे तो उसका कोई जिम्मेदार थोड़ा है।
मतलब समर्थन आप लोगों ने BJP का किया था।
तब क्या ईवीएम में अगर गड़बड़ी होती तो BJP का कैंडिडेट एक एक जगह 200 200 250 वोट से हारा है तो वहाँ से नहीं जीत जाता। ईवीएम का जो ममता बनर्जी चिल्ला रही है वो कैसे जीत गई? तब भी तो BJP थी। केंद्र चुनाव करवाता वो थोड़ा करवाती है, वहाँ भी जीतना चाहिए था BJP को।
तो आपके मुताबिक ईवीएम में कोई गड़बड़ी नहीं थी।
नहीं, हमारे मुद्दा हम ममता बनर्जी से सवाल करते हैं वो कैसे जीत गई जब ईवीएम में गड़बड़ी थी तो? क्योंकि चुनाव तो चुनाव आयोग करवाता, वो नहीं करवाती है, और गिनती भी चुनाव आयोग करवाता तो वो कैसे जीत गई?
जी जी जी
हमको इसका जवाब दो ममता बनर्जी, हमारी बात वहाँ तक पहुँचाई जाए उनके यहाँ। दूसरे के ऊपर आरोप लगाने से पहले कहते पहले अपने अंदर झाँक ले, उनके अंदर क्या कमी है, उनका पैर टूटा था कि नाटक की थी वो?
चुनाव जब तक चुनाव था तो पैर टूटा था, जिस दिन चुनाव का परिणाम आ गया कूट के खड़ी हो गई मादर चौध, ऐसे कह दीजिएगा, कह रहे थे हम भी।
नहीं चाचा गाली मत दीजिए।
ये कैसे खड़ी हो गई उस दिन?
हाँ
नहीं, दूसरे के ऊपर आरोप क्यों लगा रही है वो? आरोप लगाना अच्छी बात है, मतलब वो जीती तो ईमानदारी से जीत गई, BJP जीता तो बेईमानी से जीत गई। जबकि चुनाव किसके अंतर्गत होता है? चुनाव आयोग के अंतर्गत होता है, न कि उनके अंतर्गत होता है। चुनाव आयोग तो वहाँ भी यही था, क्यों नहीं जीता दिया भाजपा को?
कहा दादा, आप किसकी चाहते थे?
BJP चाहते थे वही
आप चाहते थे BJP, BJP का बना।
बना है।
तो हम लोगों ने वोट तो दिया ही, बिना वोट दिए BJP का कैंडिडेट वोट आया कैसे?
जी भैया आप बताओ, BJP को ही चाहते थे।
हम भी BJP को ही चाहते थे।
आप लोग किसकी चाहते थे सरकार बने?
अरे नहीं, हम कुछ नहीं जानते।
हैं?
नहीं, वो घर वाले।
कहा दादी, आप लोग किसकी चाहती थी सरकार बने? योगी जी आ गए हैं फिर से, चाहती थी आप योगी जी की बने सरकार?
का है ना, का जानी मरे ना समझ।
हैं? नाम बताइए पहले आप।
संदीप गुप्ता।
संदीप गुप्ता जी, फूलपुर में हैं आप।
जी
ये फूलपुर पवई विधानसभा है, यहाँ से विधायक समाजवादी पार्टी से रमाकांत यादव हैं।
जी जी।
आप चाहते थे कि यहाँ के सपा का विधायक बने या किसी और पार्टी का?
हम ये चाहते थे कि जिसकी सरकार बने उसका विधायक बने।
हाँ, लेकिन ये कोशिश नाकाम रही ना आजमगढ़ वालों की।
ये आजमगढ़ वालों का दुर्भाग्य है कि यहाँ से भाजपा, जो राज्य में भी है भाजपा, केंद्र में भी है भाजपा, लेकिन इस बार आजमगढ़ वाले किसी भी प्रकार से सत्ता में नहीं है, न राज्य में सत्ता में है न केंद्र में सत्ता है।
जी आप कह रहे हैं दुर्भाग्य है,
आजमगढ़ की, ये बताइए, आजमगढ़ की जनता का जो मुद्दा होगा, जो आने वाले समय में जो तकलीफियाँ होंगी, वो कौन उठाएगा जा कर के सदन में? ये लोग तो नहीं उठा पाएंगे हमको लगता है, ना इन लोगों की सुनवाई होगी। बताइए ऐसा कैसे हो सकता है?
क्यों? हमारे उत्तर प्रदेश का एक हिस्सा है आजमगढ़ भी, तो मुख्यमंत्री जो हैं उनको तो आजमगढ़ को भी देखना पड़ेगा ना।
जी क्या जो विपक्ष का होगा उसकी सुनवाई होगी? सबसे बड़ा मुद्दा तो ये होगा कि यहाँ पर जो बाढ़ग्रस्त एरिया है, अभी आप कुछ ही समय पहले आजमगढ़ शहर पूरी बाढ़ में डूबा हुआ था, कोई ना वहाँ का विधायक ना वहाँ का सांसद, सब लोग फरार हो गए थे।
जी जी
कोरोना काल में कोई सांसद विधायक नहीं आया था। जो लोकल पब्लिकली जो कार्यकर्ता थे पार्टी के, किसी भी पार्टी के थे, वो लोग मेहनत किए। कोरोना काल में किट बांटे, दवाइयाँ बांटी गई और हमारे मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री के आदेशानुसार जो जगह जगह पर वैक्सीनेशन की कैंपेज लगाए गए, तो वो चीज़ें क्या हो पाएंगी? सबसे बड़ा दुर्भाग्य हमारे आजमगढ़ के लिए यही है। क्या अब आने वाले समय में आजमगढ़ विकास की राह पे चलेगा या विकास के राह से इसको किनारे कर दिया जाएगा?
जी, आपने कहा दुर्भाग्य की बात है, लेकिन समाजवादियों का कहना है कि ये सौभाग्य की बात है कि हमने आजमगढ़ में 10 की 10 सीटें जीती।
उनके लिए सौभाग्य की बात होबे करेगी भाई, उनके लिए एक विजय पताका जो लहराया गया है तो उनके लिए सौभाग्य की बात है, लेकिन उस सौभाग्य में इस आम जनमानस का दुर्भाग्य भी ज़्यादा हावी हो जाएगा यहाँ पर। उन्हीं के चक्कर में हो सकता है कि यहाँ पर विकास रुक जाए, जो भी कार्य होने वाले हों। जैसे यहाँ पर अभी देखिए ट्रामा सेंटर का काम कंप्लीट हो चुका है, जो कि सपा का शासनकाल का ही ट्रामा सेंटर था, लेकिन भाजपा शासनकाल में पूरा हुआ। जो योजनाएं 30-30 साल में नहीं पूरी होती थी, 3 साल 5 साल में पूरी हुई। लेकिन अब क्या आने वाले समय में वो सब योजनाएं पूरी होंगी कि नहीं होंगी, या आजमगढ़ के निवासियों को पूरी तरीके से बाहर कर दिया जाएगा? सबसे बड़ा दुर्भाग्य।
चलिए ठीक है, ये हम बता देते हैं मुख्यमंत्री yogi adityanath जी से कि ये आजमगढ़ के लोगों में संशय बना हुआ है कि हमने एक भी विधायक नहीं दिया BJP को। ये भाई साहब कह रहे हैं कि आजमगढ़ का दुर्भाग्य है ये कि आजमगढ़ में शायद पता नहीं वो विकास हो पाए या ना हो पाए, क्योंकि इस आजमगढ़ ने BJP को एक भी विधायक नहीं दिया। आप बताइए दादाजी, आप किसकी चाहते थे, किसकी सरकार बने उत्तर प्रदेश में?
हाँ। सरकार जिसकी भी बने काम करे जनता के हित में बस।
जी BJP की तो बन गई, लेकिन चुनाव के पहले जब वोट करने के टाइम आप क्या सोचते थे सरकार किसकी बन जाए?
हम यही सोचते थे जो कर्मठी सरकार वही बने, चाहे जो बस।
योगी जी कैसे हैं?
अरे योगी जी अच्छे हैं, अखिलेश जी अच्छे हैं, सारे लोग अच्छे हैं, अच्छा सब होते हैं, काम करे जो अच्छा वही अच्छा कहलाएगा।
अच्छा दादा, एक बात और बताइए, ये जो ईवीएम वाला मामला चल रहा है पिछले 2-3 चुनाव से ही चल रहा है, क्या लग रहा है आपको गड़बड़ी हो सकती है ईवीएम में?
अरे कुल फर्जंती बात, जे हाराला तो कुछ कहाला। हाँ।
अच्छा, ये सब गलत बातें हैं। चलिए दादाजी ने बताया कि ये सब गलत बातें हैं, लेकिन राजनीतिक पार्टियां जो हैं वो तो भाई चुनाव है, चुनाव के वक्त आरोप प्रत्यारोप ये तो लगना तय है भाई। जी चाचा जी आप बताइए, ईवीएम में चोरी हुई, आप ही हमको बताइए।
बोलिए, पूछिए। ईवीएम में देखो सब लोग बता रहे हैं चोरी हुई है। हम हाँ, कोई क्लियर मतलब देखा नहीं, लेकिन सब लोग बता रहे हैं ईवीएम में चोरी हुई है।
सब लोग बता रहे हैं लेकिन पता किसी को नहीं है, तो फिर बिना देखे हुए कैसे हम आरोप लगा सकते हैं किसी को कि ये चोर हैं, कैसे कर सकते
अब जैसे आप ये दिखा रहे हैं उसी हिसाब से देख के हम लोग बोलते हैं, वहाँ पे देखने तो जाते नहीं हैं, लेकिन मोबाइल में जो दिखा रहा है वो हम बता रहे हैं।
जी आपने टीवी में देखा। जी जी, आपको क्या लगता है ये चीज़ हो सकता है?
हाँ, कुछ कहा नहीं जा सकता, हो सकती है लापरवाही हो सकती है चुनाव आयोग के द्वारा।
चुनाव आयोग के द्वारा ये लापरवाही हो सकती है?
हाँ, चुनाव आयोग हर जगह लापरवाही की छोटी पार्टियों को कहीं बड़े बड़े जो पत्रकार हैं वो लोग कहीं दिखाते ही नहीं, लापरवाही नहीं तो क्या है। मुलायम सिंह का या मायावती का, अखिलेश का या मायावती का कहीं दिखाए, आप ही बताइए। खाली वही BJP का लेके चलते हैं वो लोग। और बहुत अच्छा है कि हमारे यहाँ से जो 10 की 10 विधानसभा सीट थी और समाजवादी पार्टी ने अखिलेश को दिया।
आप कह रहे हैं बहुत अच्छा, लेकिन यहीं पे अभी एक लोग से हमारी बात हुई, वो कह रहे हैं कि ये आजमगढ़ का दुर्भाग्य है, आजमगढ़ में शायद वो विकास हो नहीं पाए जो उम्मीदें थी।
आजमगढ़ में अगर विकास की आप बात कर रहे हैं तो आजमगढ़ में समाजवादी कितना विकास कोई किया ही नहीं है आज तक। आज तक। और लास्ट में जब ये वोट पड़ने को आया ना, तो मुख्यमंत्री जी, हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी आए, खाली विश्वविद्यालय का शिलान्यास मतलब बोल करके गया यहाँ विश्वविद्यालय होगा, लेकिन अभी तक उनका किया हुआ कुछ काम नहीं है।
जो भी किया हुआ है सब एसपी का किया हुआ है, समाजवादी पार्टी का, अखिलेश और मुलायम सिंह का। बाकी ये सब BJP का एक भी काम नहीं है।
चलिए ठीक है। इस वक्त मौजूद हैं हम फूलपुर में, आजमगढ़ के फूलपुर पवई विधानसभा में फूलपुर मार्केट में। यहाँ पे हमने लोगों से बात की, क्योंकि जिस तरह से विपक्ष का आरोप है कि ईवीएम में गड़बड़ी की गई, अब लेकिन जो भी हो, आप लोग भी वीडियो देखकर कमेंट में राय दें, क्या लगता है आप लोगों को सरकार योगी जी की बन चुकी है? इतिहास एक तरह से हुआ कि कोई दूसरी बार मुख्यमंत्री की शपथ लेने जा रहा है। हमारा वीडियो देखकर आप भी कमेंट में राय दें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।